नमस्काव दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चांद पर उमीद करती हूँ आप सब खुश होंगे इस सवाल का जवाब तब दीजेगा जब आप सब सच में खुश हों क्योंकि आज कल चहरे पे खुशी और दिल में खुशी में बहुत फर्क होता है कई बार हम उपव से मुस्कुरा रहे होते हैं लेकिन हम अंदव से दिल से कितना रोते हैं हमारी तकलीफ क्या है ये कई बार हम किसी को जाहिर नहीं कर पाते हैं क्योंकि कई दवद ऐसे होते हैं तो जो ना कहे जाते हैं ना सहे जाते हैं जिनकी जो जिक्र है वो हम किसी से नहीं कर सकते लेकिन उनकी तकलीफ इतनी असहीने होती है कि हम सह भी नहीं पाते और ऐसे में कई लोग कुछ गलत कदम उठा लेते हैं और वो तरीका है वशी करण का तरीका, आप अपनी जिन्दिगी में दुखी कब होते हैं, जब कोई व्यक्ति आपसे दूव चला जाते हैं, वो व्यक्ति जिसका आपके जीवन पर गहरा प्रभाव है, जिसके होने से आपकी सुभा होती है, जिसके होने से आपकी शाम होती है जिसे देखकर आपके चहरे पे खुशी आती है अगर वो व्यक्ति आपसे दूव चला जाए तो मन करता है कि अब जिंदगी में कुछ नहीं बजा तो इसी तरह आपनी खुशियों को उस व्यक्ति को अपनी जिंदगी में वापस लाने के लिए आपको क्या करना है आईए मैं बताती हूँ एक सरल विधी के साथ यह वशीकरन बहुत प्रचंड है इसलिए बहुत सोच समझके इस विधी को गीचेगा और इसके लिए आपको सर्फ उस व्यक्ति की फोटो और कपूर जी हाँ यह दो चीजे फोटो और कपूर इसके मार्धियम से आप उस व्यक्ति को अपने वश में कव सकते हैं तो आईए बताते हैं कि आखिर वो विधी क्या है जिसके मार्धियम से आप किसी व्यक्ति को अपने वश में कव सकते हैं तो आपको ये फोटो लेनी है और ये कपूव लेना है आपको इस फोटो के पीछे ब्लैक मारकर की सहायता से मंत्र लिखना है आईए बताते हैं मंत्र क्या है मंत्र है ओम नमो हीरीम क्रूम मम वश्यम भवंती ओम नमो हीरीम क्रूम मम वश्यम भवंती इस मंत्र को आपको इस तो इस photo को आपको चार बार fold करना है यह देखिए इस तरह आपको इस photo को चार बार fold करना है और fold करने के बाद 3 घंटे तक इस photo को आपको अपने पास रखना है अपने पास मतलब आप इसे सिर्फ अपने पास ही रखेगा ये नहीं कि आपने कहीं भी इसे रख दिया लेकिन इस photo को जब आप अपने पास रखेंगे तब ही ये वशी करन होगा और उसके बाद आपको कपूर की माधियम से इस photo को जला देना है जी हाँ इस तरह जलाईएगा कि कोई आसपास आपको ना देखे ये विधी करते वक्त जब आप ये photo जला दे उसके बाद इसकी राख को आप ले जाकर पानी में बहा दीजेगा और पानी में बहाने के बाद जैसे ही आप घर लोटेंगे आपकी समस्या का समधान हो जाएगा क्योंकि जो मंत्र मैंने आपको बता है बहुत शक्तिशाली है तो इस बात का ध्यान रखें कि विधी का प्रियोग तभी कीजेगा तब आप पूरी तरह शूर हों कि आपको इस व्यक्ति को अपनी तरफ आकशित करना है उस व्यक्ति को अपने वश में करना है इस बात का ध्यान रखेगा तब ही विधी का प्रयोग कीजेगा और आपको इस विधी को सही प्रकाव से करना है इसका ध्यान रखेगा और दर्श को कोई समस्या है कोई परिशानी है जिसका समधान आपको नहीं मिल रहा तो आपको क्या करना है आपको दिये गए नंबर पर गुरु माता को कॉल करना है और गुरु माता से अपनी समस्या का समधान करवाना है जी हां क्योंकि गुरु माता की पास आपकी हव समस्या का समधान है तो समय बरबाद ना करें कॉल करें, गुरु माता से बात करें, अपनी समस्य का समधान करें और अपनी को परिशानियों से बाहर निकालें खुद को, एक खुशाली भरी सिंदकी दें इसके साथ मुझे दीजे जाज़त, जय माता दी